हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि Basant Panchami आ रही है तो Basant Panchami पर हम कुछ पीला बनाते हैं, मीठा बनाते हैं। तो उसके लिए मैं लेकर आई हूँ पीले meethe chawal, जिसको zarda भी कहते हैं। इसको हम प्रसाद के तौर पर भी यूज़ करते हैं। इस दिन माँ सरस्वती को इससे भोग लगाते हैं। तो जिन बहनों के ये परफेक्ट बनते हैं उनके लिए तो बेस्ट है, पर जिनके कुछ कमी रह जाती है, खिले खिले नहीं बनते, तो उनके लिए मैं लेकर आई हूँ zarda चावल, मीठे पीले चावल। चावल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी चावल। ये बासमती चावल है। इसको हम साफ़ करके दो से तीन बार इसको धोकर हम भिगो देंगे आधे घंटे के लिए। यहाँ पर हमने चावल को भिगो देना है। आधे घंटे के लिए मैंने यहाँ पर चावल को भिगो दिया है। अब हम इसको स्ट्रेन कर लेंगे, पानी इसका निकाल देंगे। चावल को फ्रेंड्स मैं कढ़ाई में बना रही हूँ, तो कढ़ाई में बनाने के लिए मैं यहाँ पर लूँगी एक चम्मच देसी घी। देसी घी में राइस बनाने से राइस की फ्रेगनेंस काफ़ी अच्छी आती है। तो यहाँ पर मैं कुछ खड़े मसाले ले रही हूँ। दो से तीन लौंग है, दो पीस दालचीनी के हैं और चार पाँच पीस काली मिर्च के हैं। यहाँ पर मैं एक चम्मच हरी सौंफ ले रही हूँ। खड़े मसाले डालने से फ्रेंड्स इसकी फ्रेगनेंस काफ़ी अच्छी आती है। तो यहाँ पर मैं इसको एक से दो सेकंड के लिए घी में भून रही हूँ। अब हम यहाँ पर लेंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिया है कोकोनट, इसको छोटे पीसेस में काट लिया है, कैश्यू है, बादाम है और सोगी है। इसको एक से दो मिनट हम घी में भूनेंगे। हमने यहाँ पर फ्रेंड्स ड्राई फ्रूट का कलर चेंज नहीं करना, सिर्फ इसको एक से दो मिनट के लिए घी में भूनना ही है। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने ड्राई फ्रूट को एक से दो मिनट के लिए भून लिया है। अब हम इसमें भीगे हुए चावल डालेंगे। चावल को मैंने स्ट्रेनर पर स्ट्रेन कर लिया है, इसका पानी निकाल दिया है। चावल डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी चीनी। जिस कटोरी से मैंने चावल नापे थे उसी कटोरी से हम एक कटोरी चीनी ले रहे हैं। एक कटोरी चावल, एक कटोरी चीनी, ये परफेक्ट नाप है। अगर आपको चीनी कम चाहिए तो आप कम भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैं दो कटोरी पानी यूज़ कर रही हूँ, उसी कटोरी से नाप कर मैं यहाँ पर पानी ले रही हूँ। दो कटोरी पानी डाला है। ये है फ्रेंड्स तीन छोटी इलायची जिसका पाउडर बना लिया है मैंने, इलायची पाउडर है। इसको एक बार हिलाएंगे और अब हम इसमें येलो कलर डालेंगे। ये येलो फूड कलर है, ये हम इसमें डाल रहे हैं खाने वाला कलर। ये मेरे पास पाउडर है, अगर आपके पास लिक्विड हो तो लिक्विड भी डाल सकते हैं आप। एक बार इसको हिलाएंगे। एक बार में कलर हमने फ्रेंड्स ज़्यादा नहीं डालना, अगर आपको कम लगे तो आप थोड़ा सा और डाल सकते हैं। यहाँ पर मुझे कलर कम लगा तो मैं थोड़ा सा और डाल रही हूँ कलर इसमें। अगर हम एक बार में ज़्यादा डाल देंगे तो हमारे चावल का कड़वे भी हो सकते हैं।
हम चावल को एक बार अच्छी तरह से हिलाएंगे और एक उबाल आने पर हम इसका गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको कवर करके पकाएंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स चावल को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। पाँच मिनट के बाद हम इसको एक बार से चेक करेंगे और इसको अच्छी तरह से हिलाएंगे कि हमारे चावल कितने पके और कितने कच्चे हैं। अब हम इसको एक बार फिर से कवर करके पकाएंगे जब तक कि इसका पानी सोख नहीं जाता। यहाँ पर फ्रेंड्स पानी सूख गया है, राइस हमारे पक्के हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं, यमी, और ये कितने खिले खिले बने हैं। देखिए फ्रेंड्स, मेरी इस रेसिपी को आप फॉलो करके बनाएं और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। फ्रेंड्स, ये चावल काफ़ी अच्छे बनते हैं, खिले खिले बनते हैं। हम इसको Basant Panchami पर ज़रूर बनाते हैं और Basant Panchami पर हम इसको माँ सरस्वती को भोग लगाते हैं। अगर फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे दिए गए लाइक के बटन को ज़रूर दबाएं। अगर फ्रेंड्स आपको और अच्छी वीडियो चाहिए और अच्छी रेसिपी चाहिए तो इसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरे चैनल का नाम है Preet Food. जल्द मिलेंगे फ्रेंड्स एक नई वीडियो एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching friends.